जैसे युद्ध लड़ने के लिए या किसी लड़ाई लड़ने के लिए अच्छे हथियारों की ज़रूरत पड़ती है, उसी प्रकार से किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी यह है कि आपके पास अच्छी किताबें या अच्छे नोट्स होनी चाहिए, क्योंकि बिना नोट्स के या बिना स्टडी मटेरियल के आप कुछ नहीं कर पाएँगे एग्ज़ाम में। तो यूपीपीसीएस के लिए सारे सब्जेक्टों के लिए जो प्रीलिम्स और मेंस में आते हैं, उनसे संबंधित कौन कौन सी बुकें हैं, तो एक कंप्लीट सीरीज़ को हम समझते हैं। यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स और मेंस एग्ज़ाम के लिए तो सबसे पहले सब्जेक्ट के बारे में हम जानते हैं, जो है हिस्ट्री सब्जेक्ट। हिस्ट्री से, इतिहास से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं यूपीपीसीएस में, वैसे प्रीलिम्स हो या मेंस में हो। और आपको किस टाइप से कितने क्वेश्चन आते हैं वो अंदाजा लगाना है तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से देख सकते हैं। सबसे पहले हम हिस्ट्री की बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है ये मॉडर्न इंडिया, जो बुक आती है, ये बिपिन चंद्रा की बुक है मॉडर्न इंडिया। आप इसको हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में खरीद सकते हैं। और इसके अलावा जो बुक है वो है मध्यकालीन की, सतीश चंद्र की। और तीसरी जो बुक है वो प्राचीन इतिहास की है, जिसका नाम है रामशरण शर्मा की बुक। तो ये तीन बुकें हैं जो भारत के इतिहास से संबंधित हैं। लेकिन अब आपको ऐसा भी लग सकता है कि इनके बारे में तो सुना सुना रहता है, कुछ नया बताइए। तो देखिए, इतिहास में कुछ नया नहीं होता है, बुकें वो अच्छी होती हैं जो हमारे एग्जाम में सबसे ज्यादा काम आती हैं, क्वेश्चन का ज्यादा से ज्यादा आंसर दिलवाती हैं। वही बुकें हमारे लिए बेस्ट है और हमें क्या चाहिए। बात बात आती है विश्व इतिहास की, वर्ल्ड हिस्ट्री की। तो उसके लिए एक बुक आती है आलोक एस झा की। आलोक एस झा की बुक आती है, उसको आप मार्केट से खरीद सकते हैं। ये आपकी वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और इससे आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी मेंस एग्जाम के लिए। इसके बाद अगर आपको ये लग रहा है कि ये किताबें मैंने पढ़ ली हैं, अब मुझे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं या कुछ शॉर्ट चाहिए, मुझे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन चाहिए जिनका आंसर मैं अच्छे से दे पाऊँ, तो उसके लिए एनसीईआरटी सार, सार्क नाम से एक बुक आती है, एनसीईआरटी सार्क। चाहे आप और किसी पब्लिकेशन की भी बुक ले सकते हैं। बस इतना इसमें याद रखना कि आपको ऐसा नहीं करना है कि अपने रूम में बस ला ला के बुकें रखनी है। जब आप इन तीनों बुकों को अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद आप इससे सॉल्व करें, चाहे तो उसको साथ में भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर तीनों के बारे में बहुत अच्छा नॉलेज हो जाए उसके बाद ही किसी चौथी बुक को लाना, मेरा मानना ये है, और बाकी आपको जो सही लगे, ठीक है। और जो चौथी बुक मैंने बताई है वो है विश्व इतिहास के लिए। इसको आप अपने मेंस के एग्जाम में काम में ला सकते हैं। और भले ही इसकी तैयारी आप चाहे मेंस के समय करें या पहले से करें, पहले से करते रहेंगे, दो चार दिन में एक बार पढ़ लिया तो आपके लिए फायदेमंद होगा, एकदम से नहीं पढ़ना पड़ेगा। और अगर एकदम से पढ़ेंगे तो फिर मेंस के समय जब आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाएगा तब आप पढ़ेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं पॉलिटी सब्जेक्ट की। अब पॉलिटी के बारे में बुक कौन सी होनी चाहिए जो अच्छी से अच्छी तैयारी करवाए, तो देखिए पॉलिटी के लिए सबसे अच्छी बुक है एम लक्ष्मीकांत की। आप इनकी बुक को खरीद सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाती हैं।
और इनको खरीद कर आप जो पॉलिटी का जो सिलेबस है उसको कवर कर सकते हैं। और इस बुक के अलावा आप पॉलिटी को एनसीईआरटी बुक से पढ़ेंगे। अब उसमें जिस क्लास में आपको ये राजनीति की बुक दिख जाए, पॉलिटी की बुक दिख जाए, आपको वो पढ़नी है, एक बार जरूर पढ़नी है। और एनसीईआरटी बुक को आप कितनी बार पढ़ेंगे ये डिपेंड करता है आपकी कैपेसिटी के ऊपर कि आपके अंदर क्या क्षमता है, आप एक बार किसी बुक को पढ़कर कितना उसका समझ लेते हैं, कितना आपको याद हो जाता है, उसी हिसाब से आप तैयारी करें। अरे एक बार में नहीं होगा, दो बार में होगा, दो नहीं तीन बार में, चार बार में, पांच बार में, छह बार में, कभी ना कभी आपको अच्छी समझ उसकी आ जाएगी एक साल के अंदर। इसके बाद बात आती है जियोग्राफी की, भूगोल की। भूगोल का भी अपना रोल होता है यूपीपीसीएस के एग्जाम में, और विश्व के भूगोल से और भारत के भूगोल से दोनों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो भारत का भूगोल है, मेरा मानना है कि एनसीईआरटी की जो सारी बुकें हैं अलग अलग क्लास की जियोग्राफी से संबंधित, वो काफ़ी होती हैं जियोग्राफी की तैयारी करवाने के लिए। और इसमें भारत का भी भूगोल होता है, विश्व का भी भूगोल होता है। लेकिन विश्व के भूगोल के लिए एक अलग बुक आप ले सकते हैं जो है माजिद हुसैन की। ये विश्व भूगोल के लिए बहुत अच्छी बुक होती है, आप इसको भी खरीद सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको लगे कि अब आपकी जियोग्राफी तैयार हो गई, जो आपने एनसीईआरटी सारी पढ़ ली, तो फिर इसमें से आपको क्या करना है, कुछ नोट्स बनाने हैं। वह नोट्स वायुमंडल से संबंधित हो सकते हैं, पर्यावरण से संबंधित हो सकते हैं, प्रदूषण से संबंधित हो सकते हैं। अलग अलग टॉपिक पर आपको नोट्स बनाने हैं और उनको बार बार रिवीजन करना है। और फिर भी आपको लगे कि नहीं नहीं इसकी तैयारी बहुत अच्छे से हो गई, अब कुछ मुझे और चाहिए, तो फिर आप कोई भी स्पेशल बुक जो इंडियन जियोग्राफी से संबंधित होती हो आप उसको खरीद सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और इसके अलावा सबसे ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट ये होता है जियोग्राफी में, बच्चा विश्व की जियोग्राफी हो या भारत की जियोग्राफी हो, इसमें मैप का सबसे ज़्यादा रोल होता है। आप फिजिकल और पॉलिटिकल मैप को ले लें, खरीद लें, ये दोनों मैप अलग अलग होते हैं और इसमें भारत का भी मैप आता है और विश्व का भी मैप आता है, और उससे तैयारी करें। जैसे कि घाटियों के बारे में पढ़ना है, घाटी के बारे में आप मैप से आप पॉइंट करें, देखें, समझे कहाँ पर कौन सी घाटी है, कौन सा सागर कहाँ पर है, कौन सा महासागर कहाँ पर है, ग्लेशियर कौन से ग्लेशियर कहाँ पर हैं। और इसके अलावा नदियाँ, विश्व की जो नदियाँ हैं, भारत की जो नदियाँ हैं, वो आप मैप में समझे बहुत अच्छा होगा, क्योंकि अगर आप मैप से तैयारी करते हैं तो आप और क्वेश्चनों के भी आंसर दे पाएंगे। तो इसलिए मैप को बिल्कुल ना छोड़ें, मैप से बिल्कुल तैयारी करते रहें। सबसे पहली बात है कि आपको हर एक देश की स्थिति पता होनी चाहिए कि विश्व में कौन सा देश कहाँ पर है, उसकी स्थिति अच्छी खासी पता होनी चाहिए। उसके बाद जो नदियाँ हैं, ग्लेशियर हैं, पहाड़ हैं और जो पर्वत श्रेणियाँ हैं, इनके बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए। बस ये जियोग्राफी के लिए अच्छा खासा रहेगा अगर आप इतना तैयार कर लेते हैं। और इसके अलावा हम बात करते हैं अर्थव्यवस्था की, भारतीय अर्थव्यवस्था की। इससे संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके लिए आप एनसीईआरटी जो सार नाम से बुक आती है और जो अरिहंत पब्लिकेशन की होती है, वो बुक खरीद सकते हैं। काफ़ी अच्छी बुक है इंडियन इकोनॉमिक्स के लिए। उससे आप जो इंडियन इकोनॉमिक्स से संबंधित क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। लेकिन हाँ, जो इकोनॉमिक्स का जो चैप्टर है वह केवल इतने से ही कवर नहीं होता है, उसके लिए करंट अफेयर पे ज़्यादा फोकस रखना होता है। जो विश्व से संबंधित जो इकोनॉमिक्स के जो टॉपिक होते हैं उनसे संबंधित अगर जो क्वेश्चन आते हैं तो उनके लिए ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके पास करंट अफेयर का अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए। आप किसी भी मैगजीन को फॉलो करते हो, उसमें से जो इकोनॉमिक्स के जो भी चीज़ें आपको बताई जाती हैं या जो न्यूज़ में हाल में ही आ चुकी होती हैं, उनको अच्छे से आप अलग से नोट करके भी पढ़ाई कर सकते हैं। और उसके अलावा जो इकोनॉमिक्स की बेसिक समझ होती है, आप उसके लिए ये बुक काफ़ी अच्छी रहती है। अब इसके बाद हम बात करते हैं साइंस के बारे में। देखिए, साइंस का भी यूपीपीसीएस में ज़्यादा रोल होता है। अच्छे खासे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं साइंस से, वो या तो बायोलॉजी से होते हैं या फिजिक्स से होते हैं और उसके बाद केमिस्ट्री से पूछे जाते हैं। तो एक जनरल साइंस की जो समझ है वो आपके पास होनी चाहिए। तो साइंस के लिए एनसीईआरटी की जो बुक्स होती हैं साइंस से संबंधित, उनमें आप टेंथ क्लास तक की एनसीईआरटी को पढ़ें और उसी में से आप नोट्स बनाएं और बायोलॉजी पर ज़्यादा फोकस करें, उसके बाद फिजिक्स पे फोकस करें, केमिस्ट्री पे फोकस करें। और इसके अलावा भी अगर आपको लगे कि एनसीईआरटी मैंने अच्छे से पढ़ ली है, मुझे और किसी बुक की ज़रूरत है, तो आप ऑब्जेक्टिव टाइप की कोई भी जनरल साइंस की बुक ले सकते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे करंट अफेयर के ऊपर। देखिए, करंट अफेयर का ज़्यादा रोल होता है एग्जाम में और यूपीपीसीएस में तो खास तौर पे। यूपीपीसीएस में जो करंट अफेयर है वो दो टाइप से बटा हुआ होता है। एक होता है यूपी स्पेशल और एक होता है पूरे इंडिया लेवल का, नेशनल लेवल का, राष्ट्रीय लेवल का जो भी करंट अफेयर है या विश्व के लेवल का जो करंट अफेयर है, जो सबके लिए समान है, वो एक इसमें इंपॉर्टेंट है। दूसरा पार्ट यूपी स्पेशल से आ जाता है। यूपी गवर्नमेंट क्या स्कीम बना रही है, क्या परियोजनाएं चला रही है, ये सारी चीज़ों को आपको देखते रहना है। और ये सारी चीज़ें कैसे देख लेंगे, इसके लिए या तो आप किसी मैगजीन को फॉलो करें जो यूपी पीसीएस स्पेशल संबंधित भी छापती हो, या फिर आप यूपी का कोई अच्छा न्यूज़पेपर फॉलो करें जिसको डेली पढ़ें और उसमें से आपको कुछ भी लगे ऐसा नोट करने लायक जो परियोजना या स्कीम से संबंधित है या कोई नई स्कीम है, नया आदेश है, तो उससे संबंधित जो भी चीज़ें अगर यूपी गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की जाती हैं उनको आप नोट कर लें। तो करंट अफेयर को लेकर चलें। देखिए, पॉलिटी की मैंने जो बुक बताई है, इकोनॉमिक्स की जो मैंने बुक बताई है, जियोग्राफी जो बुक बताई है और साइंस की जो बुक बताई है, इसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, उससे संबंधित भी करंट अफेयर पूछा जाता है, वह चाहे हमारे इसरो से संबंधित हो या किसी और संस्थान से संबंधित हो, डीआरडीओ हैं, ऐसे संस्थान हैं जो हमारी टेक्नोलॉजी के लिए काम करते हैं, नए से नए आविष्कार करते हैं, उनसे संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते रहते हैं। आपको उनको भी कवर करना होगा और वो ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप उनको कवर नहीं करेंगे तो वो क्वेश्चन आपके छूट जाएंगे एग्जाम में। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप किसी एक मैगजीन को भी फॉलो करें और एक किसी न्यूज़पेपर को भी। याद रखें कि न्यूज़पेपर को बिल्कुल ना छोड़ें, क्योंकि न्यूज़पेपर में कुछ चीज़ें ऐसी आती हैं जो मैगजीन नहीं दे सकती आपको। तो इसलिए मैगजीन की चीज़ें मैगजीन में रहने दें और न्यूज़पेपर की जो चीज़ें हैं उनको अलग से पढ़ें अपने, और उसमें से जो भी चीज़ें हैं, नई स्कीम है, परियोजना है, योजना है, वो सारी चीज़ें आप नोट करके रखें और जो आपके एग्जाम में हो सकता है उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप उसका आंसर दे पाएंगे। वैसे तो बुक की कोई लिमिट नहीं है, आप चाहें तो जितनी खरीद सकते हैं, चाहें तो जितनी पढ़ सकते हैं, लेकिन एक एवरेज में एक लिमिट होती है कि एक एवरेज में आप लेके चलें कि इतनी बुक तो आपके पास होनी चाहिए और बाकी फिर आपकी कैपेसिटी के ऊपर होता है।